आप सभी को नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं नीलम सेन कक्षा आठ में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम सभी मिलकर कक्षा आठ की पुस्तक वसंत के पाठ बस की यात्रा पढ़ने जा रहे हैं, जिसके लेखक हैं हरिशंकर परसाई। तो चलिए शुरुआत करते हैं पाठ के उद्देश्य से। पाठ के उद्देश्य कुछ इस प्रकार हैं: वाचन, पठन एवं लेखन कौशल का विकास, जिज्ञासु प्रवृत्ति एवं चेतना का विकास, यातायात की दुर्व्यवस्थाओं पर व्यंग को समझने की क्षमता का विकास, भाषा के सौंदर्य को समझकर लेखन अभिव्यक्ति को सशक्त बनाना, व्याकरण के विविध बिंदुओं का लेखन में प्रयोग करना, छात्रों की कल्पना शक्ति का विकास, हिंदी साहित्य के व्यंग्य विधा से अवगत होंगे। आइए बच्चों, अब हम पाठ के लेखक के बारे में जानें। लेखक का परिचय कुछ इस प्रकार है। हरिशंकर परसाई जी का जन्म मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जनपद के जमानी ग्राम में 22 अगस्त सन 1924 को हुआ था। प्रसाई जी ने प्रारंभिक शिक्षा सेमस्टार ग्लोबल स्कूल नैनी इलाहाबाद में प्राप्त की। वे बाद में स्नातक तक की शिक्षा मध्य प्रदेश में प्राप्त की। फिर नागपुर विश्वविद्यालय से एमए की परीक्षा पास की। तत्पश्चात कुछ वर्षों तक इन्होंने अध्यापन का कार्य किया। बाल्यावस्था में ही इन्होंने लेखन में रुचि लेना प्रारंभ कर दिया था। अध्यापन के साथ साथ साहित्य सृजन भी करते रहे। प्रमुख रचनाएं कुछ इस प्रकार थीं: तट की खोज, रानी नागफनी की कहानी, ज्वाला और जल, भोला राम का जीव, हंसते हैं रोते हैं आदि। हरिशंकर परसाई एक प्रसिद्ध हिंदी व्यंग्यकार और हास्यकार थे, जो समकालीन भारतीय समाज पर अपनी तीक्ष्ण और व्यवहारिक टिप्पणी के लिए जाने जाते हैं। आइए बच्चों, बस की यात्रा पाठ का अध्ययन प्रारंभ करने से पूर्व पाठ में आए कुछ कठिन शब्दों के अर्थ जानें। हाजिर, उपस्थित, श्रद्धा, आदर या सम्मान, वयोवृद्ध, बहुत बूढ़ी, हिस्सेदार, जिसका व्यापार में हिस्सा हो, निमित्त, बहाना, कूच, निकल जाना, सविनय, नम्रता से, इत्तेफाक, संयोग, गलानी, अपने आप पर शर्म, बियाबान, सुनसान, उत्सर्ग, छोड़ देना या त्याग देना, बेताबी, व्याकुल।
प्रयाण, चले जाना या परलोक जाना। अवज्ञा, आज्ञा न मानना। आइए अब पाठ का सास्वर वाचन करें। हम पाँच मित्रों ने तय किया कि शाम चार बजे की बस से चलें। पन्ना से इस कंपनी की बस सतना के लिए घंटे भर बाद मिलती है, जो जबलपुर की ट्रेन से मिला देती है। सुबह घर पहुँच जाएँगे। हम में से दो को सुबह काम पर हाजिर होना था, इसलिए वापसी का यही रास्ता अपनाना ज़रूरी था। लोगों ने सलाह दी कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफ़र नहीं करते। क्या रास्ते में डाकू मिलते हैं? नहीं, बस डाकिन है। आइए अब हम इसकी व्याख्या समझते हैं। व्याख्या कुछ इस प्रकार है। लेखक ने वर्णन किया कि लेखक और उनके चार मित्रों ने शाम चार बजे की बस से पन्ना जाने का फैसला किया। उन्होंने सोचा कि पन्ना से उसी कंपनी की जो दूसरी बस सतना के लिए एक घंटे बाद चलती है, वो बस लेखक व उनके मित्रों को जबलपुर की ट्रेन पकड़ा देगी और वो पाँचों रात भर ट्रेन का सफ़र कर सुबह घर पहुँच जाएँगे। लोगों की सलाह के अनुसार समझदार लोग इस शाम वाली बस से नहीं जाते क्योंकि बस खराब हालत में है, पता नहीं मंजिल तक पहुँचा पाएगी कि नहीं, तो लोग हमेशा उस बस से जाने से डरते हैं। तो चलिए अब हम इसके आगे के पाठ का सास्वर वाचन करते हैं। बस को देखा तो श्रद्धा उमड़ पड़ी। खूब वयोवृद्ध थी, सदियों के अनुभव के निशान लिए हुए थी। लोग इसलिए इससे सफ़र नहीं करना चाहते कि वृद्धावस्था में इसे कष्ट होगा। यह बस पूजा के योग्य थी, उस पर सवार कैसे हुआ जा सकता है। बस कंपनी के एक हिस्सेदार भी उसी बस से जा रहे थे। हमने उनसे पूछा, यह बस चलती है? वह बोले, चलती क्यों नहीं है जी, अभी चलेगी। हमने कहा, वही तो हम देखना चाहते हैं, अपने आप चलती है यह? हाँ जी, और कैसे चलेगी? गजब हो गया, ऐसी बस अपने आप चलती है। हम आगा पीछा करने लगे। डॉक्टर मित्र ने कहा, डरो मत, बस अनुभवी है, नई नवेली बसों से ज़्यादा विश्वसनीय है, हमें बेटों की तरह प्यार से गोद में लेकर चलेगी। आइए अब इसकी व्याख्या समझें। जब उन्होंने पहली बार बस की हालत देखी तो उनको लगा कि यह बस तो पूजा के योग्य है। बस की वृद्धावस्था को देखकर लेखक के मन में बस के प्रति श्रद्धा के भाव भी उत्पन्न हो गए। वो मन ही मन सोचते हैं कि वृद्धावस्था के कारण इस बस को खूब अनुभव होगा। उनका मानना था कि वृद्धावस्था में इसे कष्ट ना पहुँचे, इसलिए लोग इसमें सफ़र करना नहीं चाहते होंगे।
उस बस में बस कंपनी का एक हिस्सेदार भी उसी बस से सफ़र कर रहा था। लेखक ने उनसे प्रश्न किया, क्या यह बस चलती भी है? उन्होंने उत्तर दिया कि चलती क्यों नहीं है जी, अभी चलेगी। वह उसके मालिक थे, उन्हें उस पर भरोसा था। लेखक और उनके मित्रों ने कहा, वही तो हम देखना चाहते हैं, यह बस कैसे चलेगी, अपने आप चलती है क्या यह? हिस्सेदार ने लेखक की बात पर आश्चर्य जताया। लेखक को विश्वास ही नहीं हो रहा था कि इतनी पुरानी बस चलती भी है, इसलिए वह पुनः कहते हैं, ऐसी बस अपने आप चलती है, ये तो कमाल हो गया। लेखक और उनके मित्रों के मन में विचार आया कि इस बस में जाएं या ना जाएं। उनमें से एक डॉक्टर मित्र भी थे, उन्होंने भरोसा और बढ़ाया, विश्वास जताया, डरने की बात नहीं है, चलते हैं। चलिए हम पाठ का सस्वर वाचन करते हैं। हम बैठ गए। जो छोड़ने आए थे वे इस तरह देख रहे थे जैसे अंतिम विदा दे रहे हों। उनकी आंखें कह रही थी, आना जाना तो लगा ही रहता है, आया है सो जाएगा। राजा रंग फकीर, आदमी को कूच करने के लिए एक निमित्त चाहिए। इंजन सचमुच स्टार्ट हो गया, ऐसा जैसे सारी बस ही इंजन है और हम इंजन के भीतर बैठे हैं। कांच बहुत कम बचे थे, जो बचे थे उनसे हमें बचना था। हम फौरन खिड़की से दूर सरक गए। इंजन चल रहा था, हमें लग रहा था कि हमारी सीट के नीचे इंजन है। आइए इसकी व्याख्या समझें। लेखक बड़े ही रोचक ढंग से यह बताते हैं कि जो लोग उन्हें स्टेशन तक छोड़ने आए थे वो उन्हें ऐसे देख रहे थे मानो वो उनको अंतिम विदाई दे रहे हों। उनकी आंखें कह रही थी, इस ज़िंदगी में लोगों का आना जाना तो लगा ही रहता है। लोग पैदा होते हैं और मृत्यु को प्राप्त करते हैं। आदमी के इस दुनिया से जाने का कोई ना कोई एक कारण तो बनता है। बस स्टार्ट होने पर महसूस हुआ कि जैसे वे इंजन पर ही बैठे हों, क्योंकि पूरी बस में इंजन की ही आवाज़ गूंज रही थी। बस की खिड़कियों में जो कांच बचे थे वह टूटे फूटे थे, बुरी हालत में थे। यात्रियों को चोट लग सकती थी। वे तुरंत खिड़की से दूर खिसक गए क्योंकि लेखक डर रहे थे कहीं उन्हें कोई चोट ना पहुंचाए। बस के इंजन का खस्ता हाल था। चलिए अब हम पाठ के आगे का सस्वर वाचन करें। बस सचमुच चल पड़ी और हमें लगा कि यह गांधी जी के असहयोग और सविनय अवज्ञा आंदोलन के वक्त अवश्य जवान रही होगी। उसे ट्रेनिंग मिल चुकी थी। हर हिस्सा दूसरे से असहयोग कर रहा था। पूरी बस सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौर से गुजर रहे थे। सीट का बॉडी से असहयोग चल रहा था। कभी लगता सीट बॉडी को छोड़कर आगे निकल गई है, कभी लगता सीट को छोड़कर बॉडी आगे भागी जा रही है। आठ दस मील चलने पर सारे भेदभाव मिट गए। यह समझ में नहीं आता था कि सीट पर हम बैठे हैं या सीट हम पर बैठी है। एकाएक बस रुक गई। मालूम हुआ कि पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया है। ड्राइवर ने बाल्टी में पेट्रोल निकालकर उसे बगल में रखा और नली डालकर इंजन में भेजने लगा। अब मैं उम्मीद कर रहा था कि थोड़ी देर बाद बस कंपनी के हिस्सेदार इंजन को निकालकर गोद में रख लेंगे और उसे नली से पेट्रोल पिलाएँगे, जैसे माँ बच्चे के मुँह में दूध की शीशी लगाती है। आइए अब इसकी व्याख्या समझें। गांधी जी के असहयोग आंदोलन के समान सीट का बॉडी से असहयोग आंदोलन नजर आ रहा था। सीट बॉडी को छोड़कर खिसक रही थी। एकाएक बस का रुकना और पता चलना कि पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया। पेट्रोल खत्म होने पर ड्राइवर नली से पेट्रोल डालकर इंजन तक पहुँचा रहा था, जैसे कोई माँ बच्चे को शीशी से दूध पिला रही हो। चलिए हम पाठ के आगे का सस्वर वाचन करते हैं। बस की रफ्तार अब 15-20 मील हो गई थी। मुझे उसके किसी भी हिस्से पर भरोसा नहीं था। ब्रेक फेल हो सकता है, स्टीयरिंग टूट सकता है। प्रकृति के दृश्य बहुत लुभावने थे। दोनों तरफ हरे भरे पेड़ थे जिन पर पक्षी बैठे थे। मैं हर पेड़ को अपना दुश्मन समझ रहा था। जो भी पेड़ आता, डर लगता इससे बस टकराएगी, वह निकल जाता तो दूसरे पेड़ का इंतज़ार करता। झील दिखती तो सोचता कि इसमें बस गोता लगा जाएगी। आइए अब इसकी व्याख्या समझें। बस की रफ्तार बहुत धीमी होकर 15-20 मील ही रह गई। लेखक को बस के किसी भी हिस्से पर भरोसा नहीं था। ब्रेक फेल हो सकता है, स्टीयरिंग टूट सकता है, कुछ भी हो सकता था। बस की शत विषक्त दशा को देखकर हरे भरे पेड़ भी दुश्मन के समान प्रतीत हो रहे थे, जैसे अभी पेड़ बस से टकरा जाएगी। झील दिखती तो सोचता कि इसमें बस गोता लगा जाएगी। चलिए अब हम पाठ के आगे का सस्वर वाचन करें। एकाएक फिर बस रुकी। ड्राइवर ने तरह तरह की तरकीबें लगाई पर वह चली नहीं। सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हो गया था। कंपनी के हिस्सेदार कह रहे थे, बस तो फर्स्ट क्लास है जी, यह तो इत्तेफाक की बात है। क्षीण चांदनी में वृक्षों की छाया के नीचे वह बस बड़ी दयनीय लग रही थी। लगता जैसे कोई वृद्धा थक कर बैठ गई हो। हमें गलानी हो रही थी कि बेचारी पर लदकर हम चले आ रहे हैं। अगर इसका प्राणांत हो गया तो इस बियाबान में हमें इसकी अंत्येष्टि करनी पड़ेगी। धीरे धीरे वृद्धा की आँखों की ज्योति जाने लगी। चांदनी में रास्ता टटोलकर वह रेंग रही थी। आगे या पीछे से कोई गाड़ी आती दिखती तो वह एकदम किनारे खड़ी हो जाती और कहती, निकल जाओ बेटी, अपनी तो वह उम्र नहीं रही। आइए अब हम इसकी व्याख्या समझें। एक बार फिर से बस रुकी।
हिस्सेदार साहब फिर भी अपनी टूटी फूटी बस की तारीफ़ करने लगे। चाँद की चांदनी में पेड़ों की छाया के नीचे वह बस खड़ी थी और बहुत ही बेचारी सी लग रही थी, जैसे कोई बूढ़ी औरत थक कर बैठ गई हो। लेखक को खेद हो रहा था कि बेचारी पर लदकर हम चले आ रहे हैं, यह पूरी तरह से बेकार हो गई तो इस सुनसान जंगल में हमें इसकी अंतिम क्रिया करनी पड़ेगी। हिस्सेदार ने बस के इंजन में कुछ सुधार किया, पर बस की रफ्तार और धीमी हो गई। बस की हेडलाइट की रोशनी अब कम होने लगी। चांदनी रात में रास्ता ढूंढकर वह धीरे धीरे चल रही थी। आगे या पीछे से कोई गाड़ी आती दिखती तो वह एकदम किनारे पर खड़ी हो जाती और बस का ड्राइवर साथ से गुजरने वाली गाड़ियों को कह रहा था कि बगल से निकल जाओ। चलिए अब हम पाठ के आगे का सस्वर वाचन करें। एक पुलिया के ऊपर पहुँचे ही थे कि एक टायर फिस करके बैठ गया। वह बहुत ज़ोर से हिलकर थम गई। अगर स्पीड में होती तो उछलकर नाले में गिर जाती। मैंने उस कंपनी के हिस्सेदार की तरफ़ पहली बार श्रद्धा भाव से देखा। वह टायरों की हालत जानते हैं, फिर भी जान हथेली पर लेकर इसी बस में सफ़र कर रहे हैं। उत्सर्ग की ऐसी भावना दुर्लभ है। सोचा इस आदमी के साहस और बलिदान की भावना का सही उपयोग नहीं हो रहा है। इसे तो किसी क्रांतिकारी आंदोलन का नेता होना चाहिए। अगर बस नाले में गिर पड़ती और हम सब मर जाते तो देवता बाहें पसारे उसका इंतज़ार करते और कहते, वह महान आदमी आ रहा है जिसने एक टायर के लिए प्राण दे दिए, मर गया पर टायर नहीं बदला। आइए इसकी व्याख्या को समझें। थोड़ी देर चलने के बाद पुलिया पर फिर बस का टायर पंचर हो गया। लेखक ने हिस्सेदार साहब को श्रद्धा भाव से देखा तथा उनकी बलिदान की भावना से प्रभावित हुए। लगा जैसे जान दे देंगे पर टायर नहीं बदलेंगे। लेखक कहता है कि हिस्सेदार साहब को कंपनी का मालिक नहीं बल्कि क्रांतिकारी आंदोलन का नेता होना चाहिए। बाद में सोचता है कि अगर वे सब मर जाते तो देवता बाहें फैलाए उसका इंतजार करते, कहते कि कितना महान आदमी है, एक टायर बदलने की बजाय अपने प्राण दे दिए। चलिए अब हम पाठ का आगे का सस्वर वाचन करें। दूसरा घिसा टायर लगाकर बस फिर चली। अब हमने वक्त पर पन्ना पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी। पन्ना कभी भी पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी। पन्ना क्या, कहीं भी कहीं भी पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी। लगता था जिंदगी इसी बस में गुजारनी है और इससे सीधा उस लोक को प्रयाण कर जाना है। इस पृथ्वी पर उसकी कोई मंजिल नहीं है। हमारी बेताबी, तनाव खत्म हो गए। हम बड़े इत्मीनान से घर की तरह बैठ गए। चिंता जाती रही, हँसी मजाक चालू हो गया। आइए अब इसकी हम व्याख्या समझें। कंडक्टर साहब ने अपना सहयोग दिया और टायर बदला, बस चल पड़ी।
लेखक को जरा सा भी विश्वास नहीं था कि वे अपनी मंजिल तक पहुंच पाएंगे। अंततः लेखक उसे ही नियति समझकर खुशी खुशी उसे वयोवृद्ध बस में अपने गंतव्य तक सही सलामत पहुंचने की कामना करने लगता है। आइए अब हम प्रश्न उत्तर पर नज़र डालते हैं। प्रश्न एक, ड्राइवर ने टंकी में छेद होने पर क्या किया? उत्तर, ड्राइवर ने नली से इंजन तक पेट्रोल पहुंचाया, जैसे कोई माँ अपने बच्चे को शीशी से दूध पिला रही हो। प्रश्न दो, यात्रा के दौरान लेखक को किस आंदोलन की याद आ गई? उत्तर, सविनय अवज्ञा आंदोलन। प्रश्न तीन, पेड़ से डर लगने का क्या कारण था? उत्तर, बस की जर्जर अवस्था से लेखक को ऐसा महसूस हो रहा था कि बस की स्टीयरिंग कहीं भी टूट सकती है तथा ब्रेक फेल हो सकता है। ऐसे में लेखक को डर लग रहा था कि कहीं उसकी बस किसी पेड़ से टकरा ना जाए। प्रश्न चार, ऐसा जैसे सारी बसें इंजन है और हम इंजन के भीतर बैठे हैं, लेखक को ऐसा क्यों लगा? उत्तर, जब बस चालक ने इंजन स्टार्ट किया तब सारी बस झंझनाने लगी। लेखक को ऐसा प्रतीत हुआ पूरी बस ही इंजन है, मानो वह बस के भीतर न बैठकर इंजन के भीतर बैठा हुआ है। प्रश्न पाँच, बस, वश और बस शब्दों में अंतर बताते हुए वाक्य में प्रयोग कीजिए। उत्तर, बस, वश, बस तीन शब्द हैं। इनमें बस सवारी के अर्थ में, वश अधीनता के अर्थ में और बस पर्याप्त या काफ़ी के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। वाक्य, वश, आजकल के बच्चों को समझना सबके वश की बात नहीं। वश भगवान की करनी मनुष्य के वश में नहीं। बस, बस करो, कितना खाओगे? बस, बस करो, इतना काफ़ी है। बस, बस की यात्रा करना मज़ेदार होता है। आइए अब हम परियोजना कार्य की तरफ बढ़ते हैं। आपको अपनी किसी भी यात्रा का वर्णन करते हुए एक लेख तैयार करना है। प्यारे बच्चों, आशा है कि आपको यह पाठ अच्छे से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।